बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हिमाचल प्रदेश में पिछले दो दिनों से बर्फबारी जारी है। सड़क, रेल और हवाई मार्ग बाधित होने से प्रदेश के पर्यटन स्थानों पर अब हजारों पर्यटक फंस गए हैं। हालाँकि सभी होटलों में सुरक्षित है। रविवार शाम तक प्रदेश में चार एनएच और 731 सड़कों पर यातायात ठप रहा। वहीं एचआरटीसी के 550 रूट प्रभावित हुए। भारी बर्फबारी से शिमला से लेकर मंडी, चंबा, कुल्लू और सिरमौर और किन्नौर की बात करें तो यहाँ जिला मुख्यालयों का संपर्क कई क्षेत्रों से कट गया है। जगह जगह भूस्खलन और पेड़ गिरने से पंद्रह बिजली ट्रांसफार्मर जो है वो ठप हो गए हैं, जिससे कई गांवों में ब्लैकआउट रहा। पेयजल की बात करें तो इस पेयजल स्कीमें गाद से भर गई हैं। करीब पांच दिनों तक पानी की सप्लाई प्रभावित होने की आशंका है। बर्फबारी के चलते हिमाचल प्रदेश कड़ाके की ठंड की चपेट में है। पांच शहरों का पारा माइनस में है। उधर मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार आज ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भारी बारिश और बर्फबारी की आशंका है। अन्य इलाकों में मौसम साफ रह सकता है। बर्फबारी और बारिश किसानों, बागवानों के लिए संजीवनी साबित हो रही है।